हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो मैं यूट्यूब चैनल एस डबलू जी स्टड़ी विद गुरु गुरुज और आज हम पढ़ने वाले हैं अबाट शोशो कुल्चुरल थियोरी विच वाज गिवन वैदी लेव विगॉस्की तो यह पढ़ते हैं अबाट इस थियोरी वास गिव आज calculate up का मात में मांसिक का एक शोशल इंटराक्शन से होता है जो जो सीख थे fakuste अपने पैरंट से अपने पीर सेयर आपने सिबिंग से अपने टीचर से एपान से कूंसेम्स अपशलम से जो ङूंका मांत है कि दीक साजाओ nostrika करते हैं हैं वह अní जो माना कंसेप्ट उन्होंने बेसिक तीन कंसेप्ट दिये थे कैसे यह शोशल लर्निंग जो है है करता है बच्चों को लर्न करने के लिए और उनके मानसिक विकास में तो उन्होंने ही रिकागनाइज कैसे बच्चे किसी भी टास को इंडिपेंटली कर पाएं विद दा है एंड गाइड़न तो जो लोग है पर गाइड़न देते हैं वो जो नौलेजिबल होते हैं इसलिए उन्होंने उनको बोला एम के ओ मोर नौलेजिबल पॉसर्ण विद लिटल है पर गाइड़न सेटेन पीपल दे विल बे एबल तो परफॉर्म देटा सक्सेस्फुली और उसकी विज़े से वो जो है कोई भी टास सक्सेस्फुली कर पाते हैं उस हैल्प को गाइड़न्स को उन्होंने बुला अगर देज़ेंस ऑफ समवन हो एज बैटर स्किल जिनके पास बैटर स्किल्स होती है जादा नौलेज होती है बच्चे से बच्चे को सिखा सकते हैं उनको गोलते हैं मोर नौलेजिबल परसन तो उनको नोने एम को का नाम दिया मोर नौलेजिबल अदर यह वो लोग होते जो की इंस्ट्रक्शन देते हैं और वो इनिशियेट करते हैं लर्निंग प्रॉसस और यही गाइडन्स और हैल्प को टेंपरी सपोर्ट को नहीं नाम दिया स्काफ फोल्डे तो उनका कहना था बच्चे में पहले कोई भी टास सीखना चाहते हैं जैसे कि साइकल ही चलाना सब्सक्राइब तो नहीं कर पाएंगे बच्ची के दादा जी हैं वो इसको है कर रहे हैं इंडी साइकलिंग और इसको तब तक वो इंडिपेंडनेंटली सी नहीं जाती साइकल चलाना तो फिर नेक्स्ट इस अ कंसेप्ट सब्सक्राइब को जो कि मैंने आपको बताया था मोर नौलेजिबल आदस जो की उन बच्चों से ज्यादा नौलेज रखते हैं और यह जो प्रॉसेस होता है वो प्रॉसेस कैसा है लर्निंग कैसे होती है बच्चों में लर्निंग होती है फिकाज अफ तर शोशल यह सब्सक्राइब को बच्चों ज्यादा एक शुक्राइब कान रखता है तब जो है वो ज़्यादा सीख पाते हैं और इस इन्हीं लोगों को बोलते हैं mko more knowledgeable others जैसे कि आप देख सकते हैं school में teachers होते हैं घर पे parents होते हैं और जब वो खेलने जाते तो peers होते हैं तो इन सब को बोलते हैं mko more knowledgeable others next मैंने बताया था आपको scaffolding scaffolding में जो भी temporary support guidance help more knowledgeable persons देते हैं बच्चे को और वो तब तक देते हैं जब तक खुझ से independently काम नहीं कर पाता मतलब कोई बी टास्क नहीं कर पाता जैसे कि बच्चा कर चल नहीं पा रहा है साइकिल चला रहा है तो तब तक support भी जाते जब तक खुझ चलाने ले लिए इंक्लूर्स बोथ इसमें क्या होता है सपोर्ट जो गाइडन सब्सक्राइब होता रहता है उसकी quality और quantity बेचेंज होता रहता है in the teaching session जैसे कि वो दारजी cycle चला रहे दिखा रहते है उसको तो शुरु शुरु बे वो cycle को hold करेंगे उसको पैडल चलाना भी सिखाएंगे दीरे दीरे जैसे सीख जाएगे तो उसको चोड़ देंगे तो temporary support होता है वो permanent support नहीं होता है जो more knowledgeable person होते हैं वो अपना जो support है उसको adjust करते रहते हैं अपना level of guidance को adjust करते रहते हैं in order to fit to the student's current level of performance जैसे की teachers भी school में करती हैं कि कुछ बच्चे हैं जिनको ज्यादा support guidance की जोड़ी होते हैं जो कुछ बच्चे होते हैं स्मार्ट होते हैं थोड़ा सा guidance की जोड़ी होती है और वह बहुत अच्छा परफॉर्म कर पाते हैं एक्सल कर पाते हैं तो यह डिपेंड करता है और बच्चे को लगता है कि I can not do I cannot do these things even with help बच्चे को लगता है कि मुझे कुछ help मिलेगी तो में काम कर सकता हूं और यह help तब जी जाते हैं जब तक बच्चे को लगता है जब तक बच्चे को लगता है कि अब में काम कर सकता हूं वह confident हो जाता है यही है लेविगॉस की तो अगर आप conclude करना चाहें तो कैसे करेंगे लेविगॉस की ऐसे साइकलोजिस ते जिन्होंने बहुत ध्यान दिया on social component of the both cognitive and psychosocial development उनके इसी ध्यान की वजह से बहुत साइज रिसेर्चेज हुई और बहुत सारे जो इंट्रक्शन जिन पर पहले रिसेर्च नहीं हुई थी जैसे कि parents, child, teacher, student इन पर रिसेर्चेज होने लगी साइकलोजिस में पर रिसेर्च करी एंड देवाद अटेंशन गिवन तो देवरियाबिलिटी अव रियालिटी और बच्चे का culture to culture भी बहुत डिफेंट करता है मांसिक विकास उनका cognitive development बहुत डिपेंड करता है तो उनका कहना था कि इस नौट गुड तो कंपेर देवलेमेंटल माइल्स्टों अप चिल्डर वन कल्चर तू अनादर मतलब है यह कहने का कि अगर एक बच्चा एक कल्चर में डवलब हुआ है और दूसरे बच्चे दूसरे में हुआ है तो उनक को बोलते हैं उनकी शोशे कल्चर थियोरी आई होब आपको यह कंसेप्ट उनका क्लियर आया होगा अगर आपको यह कंसेप्ट क्लियर हुआ है तो प्लीज शेर सब्सक्राइब करिए लाइक करिए अगर आपको पसंद आये और कमेंट करना ना भूलिए थैंक यू